हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, इन्टीग्रेटेड फिजिक स्टडीज आई-पी-एस एथरे मूँ अल्ड़ेडी प्लस टू सेकेंडर सिलाबस कम्प्लीट करिशार ची एब मूँ प्लस 3CVCS online classes रो वीडियोज गुड़ा अप्लोड करिवी जोदी भल लेगिला ताहरे लाइक कर दबो एबो सब्सक्राइब कर दबो जो वीडियोज गुड़ा मूँ अप्लोड कर दबो तारा नोटिफिकेशन पाई एठी बेल आइकन को अल्रे सेट कर दबो लिस्ट रो तम्हें क्लिक करी, डाउनलोड मुध्यो करी परिवा पीडियोज को लास्ट रे यह जो मोरा चैनल नेम मुझी यहको क्लिक करी तम्हें यह एठी प्ले लिस्ट को जाई मू प्रती वीडियोज को unit-wise एच्पर सिलाबस होजेए की रोखे ती भी तम्हें सेर्च करी परिवाँ okay thank you hello students आज दो टोपिक रे आमें पडिवाए अबाउट दा बोर्स त्योरिया ओफ हाइड्रोजन अटम और इट्स लिमिटेशन इट अलड़ी तमें प्लॉस्टर भी पडिचाओ तेवे ता पुरबोरु जानिवाको पडिवाँ वाट इच बोर्स अटम मोडेल दोको बोर्स अटम मोडेल टा आस थिला मोडिफाय करी कहाको ना राधर फोर्स अटम मोडेल को आमें जानिचु राधर फोर्स अटम मोडेल डे से एक्स्पेरिमेंट परफॉर्म कर थिले अबाउड द बोंबाडिंग अड स्केटरिंग अब पार्टिकिल्स फ्रम गोल्ड फोल किन्थु सित्रेक इचिता लिमिटेशन देखा गला प्रथम लिमिटेशन थिला से एक्टम रो स्टेबिलिटी कु बुझे पारले नी किला एक्स्पेरिमेंटरली एजिन्स देखा जानी इलेक्टरों टार कॉंटिन्यूसली न्यूक्लियस रा चारीपटे घुरुत है सेकेंड लिमिटेशन से थिरे देखा गला एबाउट दे एक्स्प्लानेशन ओप योर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को रधर फोर अटम मोडेल बुझे पालला नहीं यह देखा निमिटेशन को सौट आउट कर ले साइंटिस्ट नेल बोर बाई यूजिंग हीज सम अब दो पोस्चुलेट्स फर्स्ट पोस्चुलेट्स रे कोई ले जे गुटे अटम रे सेंट्रल पोजिटिव कोर को से न्यूक्लियस कोई ले विच करीज दो होल पोजिट सार्कुलार और्बिट्स हैविंग डेफिनाइट रेदी थर्ड कोस्टिलोट्र कोई ले पर्मिटेट और्बिट्स अर दोज इन विच द अंगुलर मोमेंटम अब इलेक्ट्रों इस अन इंटिग्राल मॉल्टीपुल लोग है टुपाय याको है क्रॉस मद्यों कोई जाये अबे M V R हीज़ब N H by 2 pi. एठी तमरो एठा अंगुलर मोमेंटम को निया जाई जी. एठी N हीगला, दा प्रिंसिपल क्वांटम नमबर and it has integral value 1, 2, 3, 4 and so on. Okay, this equation is known as the Bohr's quantization condition. Then come to the fourth postulate. Fourth postulate is को हीले? When electrons revolve in permitted orbits, they do not radiate energy. and such orbits are called non-radiating or stationary orbits. किन्तु, energy radiation केते बाले हाँ, when an electron jumps from higher to lower orbit. high energy रो अर्बित, low energy orbit को जातले electron जाम कोरुची, ताले जो difference आशची, extra energy रो, that is irradiated. हैला, आजो दी ओल्टा हैला, ताले energy absorb हाँ, जातले गोटे electron जाम कोरुची, low energy रो, high energy orbit को, ताले electron, say energy, difference दुटा अर्बित रो energy को, say, absorb कोरुची. आमें कही पारिवा, जोदी मने करो, EI, EF, ये हैगला तमरो energy associated with the orbits, having principal quantum number, suppose Ni and NF, such that, if EI is greater than EF, ताले energy of the emitted electron, ये हैगला, H new equal to EI minus EF. This equation is known as the Bohr's frequency condition. Okay, so this is all about your Bohr's postulates. Now, let us come to study the Bohr's theory of hydrogen atom. प्रथम कथा, आमें जानी चू, hydrogen atom consists of a nucleus containing one proton and one neutron. Proton रो चार्ज हैला positive, plus E. आच्छा, ता सोई तो या चारी पोटे, गोटे single electron अची, जारो चार्ज होची, minus E, and it is revolving around the nucleus. In a certain circular orbit, सपोज तारो radius येगला R, as shown in figure, you can see in this figure here. Okay, so दखा, एठी, तमरो nucleus ताहला एठी, so यारो चार्ज ही जाओची, plus E, because neutron रो तो चार्ज नाही, एठाहला तमरो circular orbit, electron रो, this is minus E, circular orbit रो radius कू R निया जाइची, suppose it is moving with a velocity V. Okay, so this is the figure. Now, let us come to the topic. दखा, अबेसे को हुची कान? ना जत्ते विलेक्ट्रोन ताह, यह जो circular orbit रिवाल कोरूची, ताहले electrostatic force of attraction between the nucleus and electron, it is given by Fe equal to 1 by 4 by epsilon, जो दुद्वीटा चार्ज पार्टिकेल, so Q1, Q2 by R square, यह जो दखा, यह जो जैतु 4 सामें नीचू जो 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 हारा magnitude, ताहले E into E, proton, और nucleus रो चार्ज E, electron रो चार्ज मध्यो E, हेटी हामें negative sin को ते ही नेगलेट कर दी चूँ, magnitude नो उचू तो f e रोव एले हेला e square by 4 pi epsilon 0 r square एठी epsilon 0 हेला permittivity of free space आचा यह कोईब एम आव भी हेला mass and velocity of electron ता लोवे रोवे centriple force, so as to maintain the electron in order to move in the circular orbit it is given by fc equal to mv square by r एटा में जानी चो centripetal force towards the center now this electrostatic force जो आसिला f e between the electron and nucleus will provide you the necessary centripetal force fc in order to move or revolve the electron around the nucleus so a d eta जाको एबे आमें कोही परेबाजे equal so f e equal to fc करदा बार and we will now solve this so dhaakho mv square equal to e square by 4 pi epsilon 0 r ही जाला काहीं की यठी गुट्टे r और यठी r एटा cancel ही जी जी so एबे आमें boards postulate लगेबा boards postulate जो angular moment रोको भूची कोनो mvr equal to nh by 2 pi so n होची एठी integer so एठीर आमें कोणों करीबा भी रगेलू ने जीबा b equal to nh by 2 pi mr एबाँ याको पूट करीबा in the upper equation mv square जोड़ा थिला एबे एठी भी रगेलू एठी पूट कर देला याको एबे solve करी बार होची so solve करी करी जीबा एला दखवा आमें e जागा रे पहुंचला n square h square by 4 pi square mr square equal to e square by 4 pi epsilon 0 r and we will calculate for the value of r the kare is either this equation will give you the radius of nth circular orbit which is the allowed one okay So, एठी जोना पोड़ुची, जो आमें जो radius भार कला, it is proportional to n square. So, for n equal to 1, r1 रो भेलुची की ही कला, हैला? And putting the various values, we get, it is the h रो भेलुची आमें जानी चू, Planck's constant, similarly, पाय रो भेलु 3.14, mass of the electron, then charge of the electron, ये सब्बु भेलुची जो आमें पूट कर दो चू, r1 रो भेलुची 0.53 ये आंक्स्ट्रम आसी जिवा, हैला? Radius of the first orbit. So, this is the radius of the innermost or the first orbit and is known as the Bohr's radius. Okay, एबे आक्को बढ़िवा, next ला, तमारा energy of electron in the hydrogen atom. So, दाखः, electron जेते वाले, nucleus रो चारी पोटे, revolve कर ची, माने, move कर ची, obviously, it will possess kinetic energy and this kinetic energy is nothing but equal to half mv square. mv square value, आमें already equation 2.29 पाइचो, e square by 4 pi epsilon 0, r तको अबे पूट करिवा, हैला? Now, the potential energy आबे जदी आमें electron लो बाहर करिवा, this is given by how much? 1 by 4 pi epsilon 0, हैला? Plus e into minus e divided by r, or minus e square by 4 pi epsilon 0, हैला? So, kinetic energy or potential energy पाइचो अगला? So, now, the total energy is obviously the sum of the kinetic energy and potential energy of the electron, okay? So, e equal to ke plus pe, तरो respective value पूट कर ला, so it becomes equal to minus e square by 8 pi epsilon 0, r. So, this is the total energy of electron, एबे एठी जो r भेलू, आमें radius रो जो भेलू टा पाइए थिला equation, तको जदी यूज करूचो, So, e square minus e square by 8 pi epsilon 0, एठी आमें r भेलू पूट कर देला, So, total energy आमें पाइगला, minus me 4 divided by 8 epsilon 0 square, n square, h square. So, एठीर जोणापूर जी, the total energy of hydrogen atom is a negative quantity and it varies inversely as the square of the principal quantum number n, एठी जो तोड़े n square आची, so यहां संगरें यह inversely proportional. Thus, we can say that en equal to minus me 4 by 8 epsilon 0, n square, h square. आजोदी आमें allowed values of energy, जोदी कहिवा, ताकू को आजाए the energy levels of hydrogen atom. एला, n एठी तोमरा, accordingly 1, 2, 3, 4 जमती आसे ला, So, जो जो allowed energy बहार ला, e1, e2, e3, corresponding energy values, ताकू को आजाए energy levels of your hydrogen atom. आखको बड़े भा, एपे आमें देखिवा, the frequency of radiation and wave number. So, जमती आमें देखिला, जेत्रोडे गुटे इलेक्ट्रोन, higher energy orbit रू, lower energy orbit को jump करूची, higher energy को n2 सपोज आमें कहिला, lower energy को n1 कहिला, ताले एजो दुटा भी तिरे difference होची, that much of energy will be irradiated. सपोज बड़े जागोरा, औरभी टरो energy हेगला, en1, en2, ताले एबे जो en1, en2 रो respective value जामें लेखिपारी बा, किछी नहीं, same equation के बड़ा, n1 गुटे री लखी देबा, और गुटे रे, n2 लखी देबा, सब डिफ्रेंस टाके थाएला, en2 minus en1, किला, कमान अनी आसी बा, m e4 by 8 epsilon 0 square h square, bracket रोईला, 1 by n1 square minus 1 by n2 square, सब याको आमें calculate जोदी कोरूचु, दाखो, यह जो difference in energy of the emitter radiation, आमें जोदी boards postulate लोगेबा, it is nothing but equal to h new, एटा boards postulate कोईला, और new, the frequency, is the difference in energy divided by h, सब यह जो new रो भेलू आमें पाईला, यह थिरे बे, आमें कोण कोरीबा, यह difference in energy en2 minus en1, जोटा की यह equation रोपाईचु, ताको यूज कोरूचु, जो frequency रो वेलू, यह जोड़े आसी गला, and from which we can calculate now the wave number, frequency is nothing but new equal to c by lambda, यह जो, एठी जो lambda आमें पाईला, एटा हुची, तामरो wavelength of radiation emitted, and c is the velocity of light, जो एठी रिये 1 by lambda, which is the reciprocal of your wavelength, यह जो, एठी सी को रसेट को निवाला, यह जो, एठी जो क्वांटिटीटर आसी दाको, me4 by 8 epsilon 0 square, CH cube, यह को आमें गोड़े constant नी पाईबा, RH, यह जो, यह जो, वेलू हैला, 1.097 into 10 to the power 7, meter inverse, this constant is known as Rydberg's constant for hydrogen atom, आजो, 1 by lambda आटा है आसीला, it is nothing but the wave number, यह को आमें new bar, बोली लेखी पारिबा, it represents the number of waves in a unit length, okay, unit length रेख केते टेटा बुएब अची, ताको रिप्रेजेंट करें, so new bar equal to how much RH into 1 by N1 square minus 1 by N2 square, so the spectrum of hydrogen atom will be a line spectra, यह जोना पर लाजे, hydrogen atom रो spectrum टा line spectra जोटा की आमें आको पढ़िवा, hydrogen spectra रे, अला, now let us discuss some of the limitation of your Bohr's atom model, दखा, यदियो बोल बोद भाला भावरे explain करी पाले regarding the atom model, फिर भी एथरे किचिरा लिमिटेशन आशेला, प्राथम काथा, यदियो बोले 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 पाले पड़ायाब्चि गाथा, the prediction do not agree with experiments entirely, certain predicted lines do not observed at all, So, in other words, it fails to explain the spectra of multi-electrons atom मानने hydrogen case रखणो, गोट्टी electron होची ज़ते लोड़ आमें आहरी बड़े बड़े जिवा electron संख्या ताले boards theory आउँ एक्स्पेक्ट्राल लाइन कोथा आशची In case of high resolution spectrograph ज़ते लोड़ आमें याकू दखुचू experimentally, दन आमें जखुचू ज़े प्रत्यक लाइन यथिरे group of several lines अच्छी यथी, they consist of group of several lines but these are very close to each other and this is called the fine structure of hydrogen lines इन्तु boards theory याकू explain कोरी पार्ला नहीं कहागू जो fine structure of spectral lines of your hydrogen atom थाले limitation आशिला, experimentally दखागला जे some of the spectral lines are stronger and others are weaker in intensity इन्तु याकू भी boards theory explain कोरी पार्ला नहीं यहला, it doesn't predict anything about the relative intensity of spectral line intensity मध्याब यह माने किछी भी explain कोरी पार्ला नहीं चारी नंबर limitation, boards postulate look arbitrary arbitrary माने, there is no reason for assuming the orbit to be circular and angular momentum equal to integral multiple of your h cross यहला, जोड़े कि आकको summer field आभरी यहको modify कोले से नहीं कोले, सोबो orbit को circular नो नहीं की ellipt करने ले आव लास्ट limitation दे, it doesn't explain the splitting of the spectral lines under the effect of magnetic field magnetic field रे जो spectral line रो splitting होजी ताको भी boards theory explain कोरी पार्ला नहीं ओके Thank you